एक बड़े शहर में एक युवा वेक्ती राहुल आया था। वह चोटे से परिवार से था और उसका सपना था कि वह अपना खुद का वैवसाय शुरू करेगा। उसकी माता पिता ने उसे हमेशा सची महनत और इमानदारी के मार पर चलने की सीख दे थी। राहुल ने कुछ वर्षों तक अलग-अलग वैवसाओं में काम किया और अनभो जुटाया। उसकी महनत और निष्ठा से उसका वैवसाय दीरे दीरे बढ़ने लगा। लेकिन जैसकी जीवन में आमतोर पर होता है उसने भी समश्याओं का सामना किया एक दिन उसका सब कुछ खो दिया। उसका वैवसाय, पैसे, समपत्ती, सब कुछ यह हादसा उसके लिए एक बड़ी चुनोती थी। लेकिन राहुल ने हार नहीं मानी उसने फिर से वैवबार शुरू किया। इस बार और भी मेहनत और आग्रह के साथ राहुल ने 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 रास्तों की खोज की और ने ने आईडियाज का परिक्शन कीया। बिना हार माने उसने अपने सपनों की पुनरागमन की कोशिश की, दीरे दीरे उसकी मेहनत और निरंतरता ने उसे फिर से सफलता की और बढ़ने में मदद की, एक दिन उसका वैवसाय फिर से उसके पूरी दुनिया में मान बन गया वह, अब अपने साथियों के लिए एक प्र अतम विश्वास और संकल्प ने उसे उसके लक्षा तक पहुँचाया था यह कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन में अच्छे और बुरे समय आते हैं लेकिन हम्यारी मेहिनत संगर्ज और संकल्प हमें उन समश्याओं से गुजरने में मदद करते हैं हार नय माने की भावना ही हमें आगे बढ़ने में सहायक साबित हो सकती है चाहे रास्तव में कितनी भी चुनोतियां क्यों नय आएं धन्यवाद